Hello friend, welcome back to my channel. Friend friends आज मैं आपको ये लड्डू गोपाल जी का वुलन ड्रेस बनाना बताऊंगी। ये बनाने में बहुत इजी है और देखने में देखिए कितना सुंदर लगता है। फ्रेंड्स, इसको बनाने के लिए ये मैंने ये मैंने रेड कलर का बेबी सॉफ्ट ऊल लिया है और ये क्रीम कलर का ऊन लिया है। नौ नंबर का क्रोशिया हुक लिया है। आप इसके जगह 2.5 mm का भी क्रोशिया हुक यूज कर सकते हैं। और ये मैंने कैप बनाया है। फ्रेंड्स, मैंने इस चोली चोली और ये बेस हर साइज़ का अपने चैनल पे बताया है। आप उस साइज़ का चोली और बेस बना लीजिए। इसके बाद आइए अब हम आगे बनाना शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने एक और दो नंबर के लड्डू गोपाल का चोली बना लिया है और दो राउंड मैंने घेरा बना लिया है। देखिए, और इस धागे को मैं कट नहीं करूँगी। फ्रेंड्स, मेरे चैनल पे हर साइज़ का चोली दिया गया है और घेरा दिया गया है। आपके लड्डू गोपाल जिस साइज़ के हैं उस साइज़ के आप चोली और घेरा बना लीजिए। जैसे कि ये मेरे एक और दो नंबर के साइज़ के लड्डू गोपाल का है, इसमें मैंने दो राउंड घेरा बनाया। अगर आपके जीरो साइज़ के लड्डू गोपाल हैं तो आप एक राउंड घेरा बनाइए, और अगर चार पाँच साइज़ के लड्डू गोपाल हैं तो आप तीन राउंड बनाइए। आइए अब हम इसको बनाना शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अब इसमें मैं ये क्रीम कलर का धागा लगाऊंगी। सबसे पहले इस तरह से लूप बनाऊंगी, उसके बाद देखिए इसमें डाल के स्लिप स्टिच से जोड़ दूंगी। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं एक दो तीन तीन चेन बनाऊंगी और सेम स्पेस पे मैं देखिए चार डबल क्रोशिया बनाऊंगी। देखिए एक ये हो गया, दो तीन चार, चार डबल क्रोशिया हो गया। अब देखिए क्रोशिया को इस तरह से निकाल के इसमें मैं इस तरह से देखिए यहाँ पे क्रोशिया डाल के और पॉपकॉर्न स्टिच बनाऊंगी। बन गया। अब यहाँ पे देखिए एक दो तीन, तीन चेन लूँगी और देखिए एक चेन को स्किप करके दूसरे चेन में मैं डाल के फिर चार डबल क्रोशिया बनाऊंगी। एक दो तीन, चार। देखिए फ्रेंड्स, ये चार डबल क्रोशिया हो गया। और देखिए इसके ऊपर वाले दोनों धागे में मैं इस तरह से क्रोशिया डाल के और ऐसे निकाल के एक, दो, तीन, तीन चेन बना लूँगी। फिर यहाँ पे एक चेन स्किप करके दूसरे चेन में मैं चार डबल क्रोशिया बनाऊँगी। एक, दो, तीन, चार। देखिए फ्रेंड्स, चार डबल क्रोशिया हो गया। और ये जो ऊपर का दोनों धागा है इसमें इस तरह से क्रोशिया डाल के इस तरह से स्लिप स्टिच कर दूँगी। यहाँ पर एक, दो, तीन, तीन चेन बना के एक चेन स्किप करके अब इस चेन में मैं फिर से बनाऊंगी। देखिए फ्रेंड्स, इसी तरह से इस पूरे रो को बना के कंप्लीट करके मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये रो मेरा बन के कंप्लीट हो गया। ये रो मैंने बना लिया है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने स्लिप स्टिच से जोड़ लिया है और जो ये रेड वाला धागा था इसको मैंने कट नहीं किया था। देखिए इस तरह से धागा को पुश कर लूँगी और यहाँ पे एक सिंगल क्रोशिया, एक चेन, और देखिए यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने सात डबल क्रोशिया बना लिया, एक चेन, और देखिए ये सेकंड चेन जो है इसमें मैं एक सिंगल क्रोशिया बना के फिर एक चेन बनाऊंगी। देखिए यहाँ पे फिर मैं सात डबल क्रोशिया, देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सात डबल क्रोशिया फिर बना लिया मैंने। अब देखिए, अब यहाँ पे मैं एक चेन बना के यहाँ पे मैं एक, देखिए सेकंड चेन में मैं एक सिंगल क्रोशिया बना दूंगी और फिर इसके बाद एक चेन बना के फिर इसमें मैं सात डबल क्रोशिया बनाऊंगी। देखिए फ्रेंड्स, इसी तरह से इस पूरे रो को कंप्लीट करके मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने स्लिप स्टिच से जोड़ दिया है, नॉट लगा के धागा कट कर दिया है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो देखिए ये जो डबल क्रोशिया मैंने सेवन डबल क्रोशिया बनाया था, देखिए इसमें सॉरी इस तरह से एक लूप ले लेंगे और देखिए यहाँ पे एक सिंगल क्रोशिया, एक सिंगल क्रोशिया बना देंगे। और देखिए दूसरे में मैं क्या करूँगी, देखिए एक सिंगल क्रोशिया, देखिए एक दो तीन, तीन चेन और सेम स्पेस में एक सिंगल क्रोशिया। फिर सेकंड चेन में एक सिंगल क्रोशिया, एक दो तीन, तीन चेन और एक सिंगल क्रोशिया। फिर सेकंड चेन में इसी तरह से, इसको पर्ल स्टिच कहते हैं, पर्ल स्टिच में बनाऊंगी। देखिए यहाँ पे तीन, देखिए एक दो तीन हो गया, इसमें हम पांच इस तरह से बनाएंगे। देखिए दो हो गया, तीन चेन, एक सिंगल क्रोशिया, तो यहाँ पे मेरा एक दो तीन चार हो गया। अब नेक्स्ट चेन में मैं एक और बनाऊंगी, एक दो तीन, तीन चेन, एक सिंगल क्रोशिया, एक सिंगल क्रोशिया बना लिया यहाँ पे साइड चेन में। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इस तरह से धागा लेके और यहाँ पे इस बीच में मैं इस तरह से क्रोशिया डाल के जो एक चेन मैंने स्किप किया था, और यहाँ पे एक डबल क्रोशिया इस तरह से, फिर इस साइड में एक सिंगल क्रोशिया इस तरह से बन के आएगा। और फिर यहाँ से मैं यहाँ तक पर्ल स्टिच बनाऊंगी। देखिए एक सिंगल क्रोशिया, एक दो तीन चेन और एक सिंगल क्रोशिया। फिर सेकंड वाले में एक सिंगल क्रोशिया, एक दो तीन, तीन चेन, एक सिंगल क्रोशिया। ये पांच, ये देखिए एक दो तीन चार पाँच, पाँच बना के मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा पांच पेटल बन गया, एक दो तीन चार पाँच। अब यहाँ पे मैं एक सिंगल क्रोशिया बनाऊंगी और देखिए क्रोशिया पे धागा लेके, और यहाँ पे जो ये मैंने एक चेन स्किप किया था इसमें क्रोशिया डाल के लंबा सा धागा लेके एक डबल क्रोशिया बनाऊंगी। डबल क्रोशिया बना के और देखिए यहाँ पे एक सिंगल क्रोशिया बनाऊंगी, इस तरह से, इस तरह से मेरा ये पेटल बन के आएगा। फिर मैं यहाँ से यहाँ तक ये पांच इस तरह से बनाऊंगी पर्ल स्टिच। उसके बाद एक इधर सिंपल सिंगल क्रोशिया बनाया, एक इधर सिंपल, सिंपल सिंगल क्रोशिया और इसमें पांच पर्ल स्टिच बनाऊंगी। फिर यहाँ से देखिए इस चेन से मैं डबल क्रोशिया लेके, लेके यहाँ पे बांध दूंगी। फिर यहाँ पे सिंगल क्रोशिया, फिर यहाँ पे पांच पर्ल स्टिच। इसी तरह से इस पूरे रो को बना के कंप्लीट करके मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये रो मेरा बन के, ये मैंने रो बना के कंप्लीट कर लिया है। देखिए ये मेरा बन के कंप्लीट हो गया है। अब मैं इसका कैप बनाना बताऊंगी। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं क्या करूँगी, इस तरह से लूप बनाऊंगी। लूप बनाने के बाद यहाँ पे देखिए ए-, एक दो तीन चार, चार चेन बनाया और फर्स्ट चेन में इस तरह से क्रोशिया डाल के एक सिंगल क्रोशिया बना दूँगी, स्लिप स्टिच कर दूँगी। अब देखिए यहाँ पे एक दो तीन, तीन चेन बनाऊंगी और यहाँ पे मैं देखिए ये तीन चेन का एक डबल क्रोशिया हो गया। अब इस बीच में मैं क्रोशिया डाल के देखिए यहाँ पे डाल के और यहाँ पे मैं टोटल फोर्टीन डबल क्रोशिया बनाऊंगी। तो यहाँ पे दो हो गया। देखिए फ्रेंड्स, इसी तरह से मैं फोर्टीन डबल क्रोशिया बना के आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा फोर्टीन डबल क्रोशिया हो गया। अब यहाँ पे इस तरह से क्रोशिया डाल के स्लिप, स्लिप स्टिच कर दूँगी। इसमें मैं क्रीम कलर का धागा लगाऊंगी। यहाँ पे देखिए एक दो तीन, तीन चेन बनाऊंगी और देखिए सेम स्पेस में मैं चार डबल क्रोशिया बनाऊंगी। ये तीन चेन का एक हो गया। यहाँ पे दो तीन चार, चार डबल क्रोशिया हो गया। अब देखिए यहाँ पे इस तरह से मैं देखिए यहाँ पे इस तरह से चेन डाल के, सॉरी क्रोशिया डाल के स्लिप स्टिच कर दूँगी। यहाँ पे एक चेन और फिर देखिए एक चेन को स्किप करके दूसरे में फिर मैं इसी तरह से चार डबल क्रोशिया बनाऊंगी। एक दो तीन, चार। देखिए चार डबल क्रोशिया हो गया। अब यहाँ जो फर्स्ट वाला है इसमें डबल क्रोशिया फर्स्ट वाला है, इसके ऊपर इस तरह से चेन डाल के मैं इस तरह से कर दूँगी। फिर यहाँ पे एक चेन बना दूँगी। इसी तरह से इस पूरे रो को बना के मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने स्लिप स्टिच से जोड़ दिया है। अब देखिए यहाँ पे मैं स्लिप स्टिच से इस चेन के बीच में आ जाऊँगी। देखिए अब इसमें मैं देखिए यहाँ पे इस दोनों चेन के बीच में आ गई। रेड कलर का थ्रेड लगा, मैंने कट नहीं किया था, उसी थ्रेड को ले लूँगी। फिर देखिए एक चेन, दो चेन, इस धागे को थोड़ा सा खींच दूँगी। और देखिए यहाँ पे एक ये चेन का हो गया। अब यहाँ पे मैं दो हाफ डबल क्रोशिया बनाऊंगी। देखिए एक, दो, एक तो ये चेन हो गया और दो ये मैंने हाफ डबल क्रोशिया बनाया तो यहाँ पे तीन हो गया। अब फिर नेक्स्ट, नेक्स्ट जो यहाँ पे देखिए ये जो चेन है इसमें मैं इस तरह से क्रोशिया डाल के एक, दो, तीन, तीन हाफ डबल क्रोशिया हो गया। फिर इसमें डाल के मैं एक, दो, तीन, देखिए इस तरह से तीन तीन हाफ डबल क्रोशिया बना के इस पूरे रो को बना के मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा इस तरह से बन के कंप्लीट हुआ है। अब यहाँ पे मैंने तीन, देखिए लास्ट में मैंने तीन बना लिया है। अब इसको मैं यहाँ पे स्लिप स्टिच से जोड़ दूँगी। देखिए सेकेंड चेन में डाल के स्लिप स्टिच कर दूँगी। अब देखिए फ्रेंड्स, इसमें मैं ये क्रीम कलर का धागा लाऊंगी और यहाँ पे जितना भी चेन है, जितना भी मैंने डबल क्रोशिया बनाया है, सबके ऊपर एक एक क्रीम कलर से सिंगल क्रोशिया बनाऊंगी। देखिए इस तरह से, देखिए इस तरह से एक एक सिंगल क्रोशिया बना के इस कैप को मैं बना के कंप्लीट कर लूँगी, करके मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने स्लिप स्टिच से यहाँ पे लास्ट तक यहाँ पे बना के स्लिप स्टिच से जोड़ दिया है। अब इस दोनों धागे को मैं इस तरह से, धागे को मैंने कट कर दिया। अब इसको इस तरह से नॉट लगा के देखिए फ्रेंड्स, ये रो मेरा बन के कंप्लीट हो गया। ये मेरा कैप बन के कंप्लीट हो गया मैचिंग का। और यहाँ पे ये मैंने ड्रेस भी मेरा बन गया। देखिए, thanks for watching.